omshanti. 28 फरवरी के शिरोदान में आप सबका स्वागत है। पूरे दिन की दिनचर्या में हम जिस प्रकार से सोचते हैं, बोलते हैं और कर्म करते हैं, वो ही हमें युक्तियुक्त करना है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि दिनचर्या के हर कर्म में यथार्थ और युक्तियुक्त चलने वाले क्या बनेंगे? पूज्य पवित्र आत्मा भवा। पूज्य पवित्र आत्मा की निशानी है उनका हर संकल्प अपने प्रति और औरों के प्रति बोल, कर्म और स्वप्न यथार्थ अर्थात युक्तियुक्त होगा। हर संकल्प में अर्थ होगा। जो भी संकल्प होगा उसमें भलाई होगी, पवित्रता होगी, शक्ति होगी, कल्याण होगा, अर्थ होगा, अनर्थ नहीं। ऐसे नहीं कि ऐसे ही बोल दिया, बोलना नहीं चाहते थे लेकिन बोल दिया, मजाक कर लिया, निकल गया, कर लिया, हो गया। बाकी जो महसूस करें, जो भावना में आए ना आए, मुझे कुछ असर नहीं पड़ता, लेकिन हाँ बस मुख से निकल गया, निकल गया, ऐसा नहीं होगा। पवित्र आत्मा सदा दिनचर्या के हर कर्म में यथार्थ युक्ति युक्त रहती है। सोच समझ करके बोलते हैं ना, जो कि सोच समझ करके बोलना, आगे पीछे देख करके बोलना, तो युक्ति युक्त उसको कहते हैं। इसलिए पूजा भी उनके हर कर्म की होती है, अर्थात पूरे दिनचर्या की होती है कि उनके सोच कैसे, बोल कैसे, कर्म कैसे, उसके अनुसार उनकी पूजा होती है। उठने से लेकर सोने तक भिन्न भिन्न कर्म के दर्शन होते हैं। उठने से लेकर सोने तक भिन्न भिन्न कर्म के दर्शन होते हैं। सोचा कैसे, बोला कैसे, कर्म कैसे किए, तो भिन्न भिन्न कर्म के दर्शन होते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि हम भी अपने दर्शन करें, स्व दर्शन कहते हैं इसको, कि हम किस प्रकार की आत्मा बनते जा रहे हैं, हमारी सोच, हमारे बोल, हमारे कर्म कैसे होते जा रहे हैं, कितना परिवर्तन आ रहा है उसके अंदर, कितना उसके अंदर विवेक आ रहा है, कितना उसके अंदर समझ आ रही है, कितना मैच्योरिटी आ रही है। ये सब कुछ सिखाया जाता है brahmakumaris इसमें। आप भी आकर के सीखें। omshanti.